Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं SHAMSHAD SHAIKH, आपका दोस्त। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं कि SBI CARD में JOINING के बाद क्या-क्या process होता है। यानी कि आपने डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिया, आपने सारा आपका डिटेल पर्सनल एंड जो भी डिटेल्स थे आपके वो आपने सबमिट कर दिया। उसके बाद आपको ऑफ़र लेटर जनरेट होता है, जो भी सैलरी आपको देते हैं वो लोग। उसके बाद फ्रेंड्स आपका ट्रेनिंग होता है, वन वीक के अंदर अंदर आपकी ट्रेनिंग ख़त्म हो जाती है। जैसे कि आप, आपको प-, पहले प्रोडक्ट का नॉलेज देते हैं कि कैसा आपको कार्ड को सेल करना है, थोड़ा बताते हैं वो लोग। उसके बाद आपको कौन-कौन से कार्ड सेल करने हैं, आपको दो तीन चार कार्ड का आपको नॉलेज देते हैं वो लोग। यानी कि आपको वो लोग या, अ, प्रोडक्ट नॉलेज देते हैं कि कैसे कस्टमर को आपका ऑफ़र बताना है, क्या-क्या फैसिलिटीज़ हम लोग, अ, देते हैं। तो वो सारी चीज़ें वो लोग डिटेल में बताते हैं ट्रेनर आपको। और उसके बाद मॉक कॉल होता है, यानी कि आपको वो लोग जब ट्रेनिंग ख़त्म होती है तो आपका पेपर होता है, जो भी प्रोडक्ट नॉलेज वो लोग आपको देते हैं। उसके बाद आपका पेपर होता है। अगर पेपर में आपने 80% के ऊपर लाते हो, 90% के आसपास, तो ही आपको वो लोग हायर करते हैं। अगर नहीं होता है तो फिर आपको वो लोग फेल कर देते हैं। यानी अगर आपका interview ही हो गया, उसके बाद आपने, अ, JOINING भी कर लिया, अगर आपने ट्रेनिंग में फ़ेल हो गए एक से दो बार, तो आपको वो लोग रिजेक्ट कर देते हैं। तो आपको करना क्या है फ्रेंड्स, प्रोडक्ट नॉलेज जब भी आपको वो लोग दें तो आप हर चीज़ को लिखो, यानी कि क्या-क्या कैशबैक है, कौन से कार्ड में कितना डिस्काउंट है, क्या एडवांटेज है, क्या बेनिफिट है, क्या फीचर्स हैं कार्ड में, और पॉइंट्स कितना है, वो सारा कुछ आपको याद करना है। पेन लेके जाइए और उसके बाद आपका बुक लेके जाइए, उसमें लिखिए, नोट डाउन कीजिए क्या-क्या आपको बताया जा रहा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, और उसके बाद आपका क्रेडिट लिमिट कितने से कितना मिलता है, फ्लेक्सी पेमेंट का ऑप्शन कितने मंथ तक का है, बैलेंस ट्रांसफ़र का पूछते हैं वो लोग। ये सब मेन मेन क्वेश्चन है फ्रेंड्स। सो आपको ये लोग, ये लोग ट्रेनर जो हैं वो पूछते हैं डिटेल में। तो यही आपको पूछा जाता है जब भी आप, आप पेपर देते हो। उसके बाद आप जैसे ही आपका 90% के ऊपर आता है तो उसके बाद आपका सिलेक्शन होता है फाइनल, और उसके बाद एक मो-, लास्ट में एक मॉक कॉल होता है, जैसे कि आपको एज अ कस्टमर वो लोग अज्यूम करते हैं, बनते हैं एज अ कस्टमर, और आपको as a sales executive as a को बताना है कि कैसे आप कस्टमर को कन्विंस करोगे। तो फ्रेंड्स वो कस्टमर को कन्विंस करने के लिए आपको जो भी कार्ड का आ, बताने बोलेंगे वो कार्ड का फीचर्स आपको बताना है। फॉर एग्जांपल जैसे सिंपली सेव कार्ड का आपको बताना है मॉक कॉल में, तो किस तरीके से आपको बोलना है। पहले तो वो आपको पूरा मेमोराइज़ करना है, कार्ड का बेनिफिट क्या एडवांटेज है, क्या फीचर्स हैं, क्या चार्जेस हैं और कितने चार्जेस पे रिवर्सल होता है, वो सारी चीज़ें आपको बताना है। तो बताना इस तरीके से। तो as a customer for example आप एज अ कस्टमर हो और मैं आपको कन्विंस कर रहा हूँ तो आपको इस तरीके से बोलना है। Hello sir, good morning, good afternoon आप कह सकते हो। उसके बाद आप बोल सकते हो सर आ, हमारे कार्ड का SBI card का ऑफर चल रहा है जिसमें अप टू फाइव लाख का लिमिट है, फिफ्टी डेज़ का बिलिंग साइकिल है, एवरी हंड्रेड पे टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स हैं, departmental grocery dining movie hotel restaurant पे। उसके अलावा सर इसमें हमारे कार्ड में आपको फ्लेक्सी पेमेंट का ऑप्शन है, सिक्स मंथ से लेकर थर्टी सिक्स मंथ तक के लिए ऑप्शन है। और उसके बाद यहाँ पे बैलेंस ट्रांसफ़र का ऑप्शन है एंड कार्ड में जो कैशबैक वगैरह है, जैसे कि आप फ्लिपकार्ट, अमेजोन, फूड पंडा, ओला, जूम करिए, कोई भी departmental grocery dining movie hotel पे आप देखते हो, सारे ऑफर्स आप क्लेम कर सकते हो ये कार्ड से। उसके अलावा all over India fuel surcharges हमारे कार्ड में वेवर है और ये बता सकते हो। उसके अलावा आप बता सकते हो कि सर हमारे कार्ड में ईयरली 499 चार्जेस हैं प्लस 18 परसेंट जी but card जैसे ही आपको रिसीव होता है विद इन टू मंथ के अंदर 2000 का शॉपिंग करते हो तो आपको 2000 का कैश बोनस पॉइंट मिलता है जिसका वैल्यू 500 रुपीज़ होता है। वो आप बिल के अगेंस्ट में आप रिवर्स करा सकते हो या आप SBI का खुद का भी उनका एप्लीकेशन में कैटलॉग है, वहाँ से आप शॉपिंग या वाउचर्स वगैरह आप ले सकते हो या बिल में भी अपकमिंग स्टेटमेंट में आप एडजस्ट करा सकते हो आपका रिवर्ट पॉइंट जो भी है। तो इस तरीके से आपको बताना है। या सिंपली क्लिक का पूछेंगे तो सिंपली क्लिक का बताइए सर ऑनलाइन के लिए बेस्ट कार्ड है जिसमें आपको annually for spending one lakh rupees online तो आपको टू थाउजेंड का वाउचर्स मिलेगा। अगर टू लाख रुपीज़ स्पेंड करते हैं तो फोर थाउजेंड का वाउचर्स मिलता है। इसमें सर ऑनलाइन में बेनिफिट ये है, फ्लिपकार्ट जो भी फ्लिपकार्ट है, अमेजोन है या फूड ओला, फूड पंडा, जितने भी ऑनलाइन के साइट्स हैं इसमें आपको हमारे सेलेक्टेड टाइप्स हैं जहाँ पे आपको एवरी हंड्रेड पे टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। और उसके अलावा सर इसमें भी कैशबैक वगैरह, डिस्काउंट्स वगैरह जो भी ऑनलाइन ऑफलाइन आप देखते हो वो भी आप क्लेम कर सकते हो। फ्लेक्सी पेमेंट वगैरह सेम आपका ऑप्शन है। तो इस तरीके से आप बता सकते हो जो भी बेनिफिट है मेन मेन। और सिंपली क्लिक में सिर्फ यही डिफरेंट है, ऑनलाइन में आपको टेन एक्स रिवर्ट पॉइंट्स मिलते हैं जो सिलेक्टेड पार्टनर्स हैं और ऑफलाइन पे आपको फाइव एक्स रिवर्ट पॉइंट्स हैं। डिपार्टमेंटल ग्रोसरी डाइनिंग पे आपको फाइव एक्स रिवर्ट पॉइंट्स हैं और ऑनलाइन वाउचर्स मिलते हैं अमेजोन के, जो भी आप शॉपिंग करेंगे कस्टमर, जो भी कस्टमर शॉपिंग करेंगे उसमें उनको कैश वाउचर्स मिलते हैं अमेजोन एंड क्लियर ट्रिप का। अगर कस्टमर एक लाख या दो लाख के आसपास यूज़ करते हैं तो उनको वाउचर्स मिलते हैं। तो इस तरीके से आप बता सकते हो। और ये सब के बाद फ्रेंड जैसे कि आपका मॉक कॉल ख़त्म होता है आपको लोकेशन दिया जाता है। अब ये लोकेशन कहाँ कहाँ पे होते हैं, जैसे कि मॉल्स में इनका काम होता है, जो कार्ड का सेल्स डायरेक्ट सेल्स होता है मॉल्स पे होते हैं, जैसे उनका काउंटर होता है SBI card के मॉल के एंट्री गेट पे भी हो सकता है, या जो उनका ब्रांड टाइप है, जो को ब्रांड कार्ड है तो जैसे बिग बाज़ार से टाइप है तो बिग बाज़ार के स्टोर्स के अंदर आपको खड़े रहने पड़ेंगे आपको, या आप लैंडमार्क ग्रुप के साथ टाइप है तो लैंडमार्क जैसे लाइफस्टाइल हो गया, होम सेंटर हो गया, स्पार हो गया, और या शॉपर स्टॉप, जो भी टाइप्स हैं जहाँ पे वहाँ पे आपको लोकेशन मिलेगा।
उसके अलावा आपको पेट्रोल पंप वाला हमारा कार्ड है तो पेट्रोल पंप पे आपको खड़े रहने पड़ेंगे बीपीसीएल के। उसके अलावा आपको और कहाँ पे लोकेशन मिल सकता है, जैसे कि एयरपोर्ट पे जो हमारे प्रीमियम कार्ड्स हैं, जैसे प्राइम है, इलीट है, विस्तारा है, एयर इंडिया है, एहतियात है, तो ये सारे कार्ड्स कहाँ सेल होते हैं मोस्टली? आप मॉल्स में भी आप कस्टमर अगर कोई चाहिए कार्ड तो वहाँ पे भी कर सकते हैं, या तो आप मोस्टली ये कार्ड्स एयरपोर्ट पे जो उनका काउंटर होता है वहाँ पे ये कार्ड सेल होते हैं। और ये सारे लोकेशंस हो गए, या ओपन मार्केट यानी कि आप कॉरपोरेट में जाइए या कहीं से भी बाहर से आप नंबर करके लाइए, कार्ड का एप्लीकेशन बना के लाइए, या ओपन मार्केट बोले तो बाहर, तो आप बाहर कहीं से भी एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो ये हो गया लोकेशन। तो फ्रेंड्स आपको इस तरीके से वो लोग करते हैं। और उसके बाद फ्रेंड्स एक चीज़ और बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आप ये सब कंप्लीट होता है, प्रोडक्ट नॉलेज हो गया, ट्रेनिंग हो गया, मॉक कॉल हो गया, सब कुछ डन हो गया। उसके बाद आपको एक चीज़ सीखना है जिसको बोलते हैं हम लोग QD। It means आपको कस्टमर का डेटा इनरोल करना है, कस्टमर का फर्स्ट नेम, कस्टमर का लास्ट नेम, कस्टमर का डेट ऑफ बर्थ, कस्टमर का ईमेल आईडी, कस्टमर का पैन कार्ड नंबर, उसके बाद कस्टमर का कंपनी नेम, डेजिग्नेशन, कस्टमर का करंट एड्रेस, ईमेल आईडी, ये सारी आपको डिटेल्स इनरोल करना है, प्रॉपर करेक्ट डिटेल्स डालना है। अगर कुछ भी मिसमैच होता है बाद में आपके डॉक्यूमेंट से मिसमैच होता है तो वापस से वो लोग डिक्लाइन करके वापस से वो सारे प्रोसेस वापस से आपको करने पड़ेंगे। तो इससे बेटर यही है कस्टमर के सामने इनरोल कीजिए, कस्टमर से एक बार कंफर्म कर लीजिए कि सर ऐसा ऐसा डिटेल्स आपका मैंने इनरोल किया, देख लीजिए, एक बार चेक कर लीजिए, कस्टमर को दिखा दीजिए, तो कस्टमर देख लेगा। उसके बाद आपको उसके बाद आप एप्लीकेशन कोड कस्टमर को भेजें, जो सिक्स डिजिट का कस्टमर को कोड आप भेजते हैं कस्टमर के परमिशन से, मतलब आप डिटेल इनरोल कर रहे हैं यानी कि सिबिल चेक कर रहे हैं, कस्टमर का अप्रूव होगा, डिक्लाइन इंस्टेंट आपको आपके जो एप्लीकेशन है सेल्स 24 में वहाँ पे दिख जाएगा। कस्टमर को लिमिट एक अप्रोक्सीमेट दिख जाती है उसके सिबिल के बेसिस पे, उसके जो भी प्रीवियस कार्ड के कार्ड्स हैं उसके बेसिस पे कस्टमर को मालूम पड़ जाता है, दिख जाता है आपके एप्लीकेशन में कि कितना लिमिट कस्टमर को मिल सकता है। उसके अलावा फ्रेंड्स और एक चीज़, job जो है मेल एंड फीमेल दोनों कर सकते हैं, और आपका कम्युनिकेशन अगर अच्छा है तो आप लेडीज़ हो या जेंट्स हो, आप दोनों जन कर सकते हो। और लोकेशन जैसे कि मैंने बता ही दिया कि लोकेशन कहाँ कहाँ पे आपको खड़े रहना है, कहाँ पे काम करना है। और उसके अलावा कोई कोई बहुत क्वेश्चन करते हैं कि सर अगर नहीं हुआ पूरे महीने में एक भी कार्ड सेल नहीं हुआ तो क्या करेंगे? करेंगे कुछ नहीं, आपको वापस एक मंथ देंगे और एक दो महीना देखते हैं, अगर नहीं होता तो उसके बाद आपको this is not a government job, तो आपको बोल देंगे कि आप दूसरा कोई job देख लीजिए। तो इस तरीके से आपको वो लोग बताते हैं कि तो वो लोग रेजिग्नेशन आपका मांग लेंगे। तो इससे अच्छा है कि आप एक दो महीने के अंदर आप सीख जाइए। ऐसा होता नहीं है फ्रेंड्स कि आपको पूरे महीने में एक भी कार्ड ना सेल हो, यार एक सात कार्ड तो आराम से हो जाता है, हंड्रेड परसेंट बोलता हूँ। कोई भी लोकेशन पे आप रहो, सात कार्ड तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट हो ही जाएगा आपको, कोई भी लोकेशन पे आप हो, चाहे वो पेट्रोल पंप पे हो, चाहे आप किसी मॉल्स में हो, या किसी आप स्टोर्स में हो, या रेलवे स्टेशन पे हो, या एयरपोर्ट्स पे हो, आप कहीं पे भी हो, आपका सात कार्ड मिनिमम जो फर्स्ट न्यू आ रही है यानी रिलेशनशिप एग्जीक्यूटिव, उनका सात कार्ड तो हो ही जाना चाहिए। इतना हार्ड नहीं होता है। आप अगर आपने प्रोडक्ट नॉलेज प्रॉपर लिया, कम्युनिकेशन आपका अच्छा है, अप्रोच आप इजीली कस्टमर को कर लेते हो, बेनिफिट आप जितना नॉलेज आप लोगे कार्ड का उतना अच्छा आप कम्युनिकेट कर पाओगे कस्टमर को, उतना अच्छा कस्टमर को अप्रोच कर पाओगे। तो उस तरीके से आप कर सकते हो, कैन अप्लाई। तो आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स, हम मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में यूज़फुल वीडियो के साथ। आशा करता हूँ कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर अगर हमारे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care, see you later. हम मिलेंगे ऐसे ही एक नेक्स्ट वीडियो में।